जादुई मटर। भोला, अरे ओ भोला, मेरा एक काम तो कर दो बेटा, वो दुकान से एक नमक की थैली तो ले आ।
अरे हाँ अम्मा जी, अभी ले आता हूँ।
भोला आगे बढ़ता है। अरे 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 भोला, कहाँ भागे जा रहे हो बेटा?
ताऊ जी कैसे हो आप? मैं वो दुर्गी अम्मा की नमक की थैली लेने के लिए जा रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, तो ऐसा करना, मैंने बाजार में धन्ना लोहार की दुकान पर अपने औजार दिए हैं, आते समय वो भी ले आना।
हाँ हाँ ताऊ जी, मैं ले आऊंगा।
आगे चलते चलते, अरे भोला बेटा, कहाँ चल दिए सुबह सुबह?
अरे सुनीता चाची, वो मैं दुर्गी अम्मा की नमक की थैली और लाला ताऊ के औजार लेने के लिए जा रहा हूँ, आपको भी कुछ चाहिए क्या?
अच्छा अच्छा ठीक है, आते समय मेरे लिए एक किलो प्याज और एक किलो मटर ले आना।
ठीक है सुनीता चाची, मैं ले आऊंगा।
भोला बाजार जाता है और वहां से सबका सामान लेता है और आते आते उसे बहुत देर हो जाती है।
ये लो अम्मा, आपका नमक।
हाँ, अब समय मिला तुम्हें, सुबह से दोपहर हो गई है और तू अब आ रहा है।
हाँ, अब क्या करूं अम्मा, सिर्फ तुम्हारा ही काम नहीं था ना। लाला ताऊ के औजार लोहार की दुकान से उठाने थे और सुनीता चाची की सब्जी भी लानी थी, इसलिए इतना समय लग गया।
ये लोग भी ना तुझसे ही अपना सब काम करवाते हैं, किसी ने खाने को तो पूछा भी नहीं होगा। चल आजा जल्दी, अब खाना खा के ही जाना।
ठीक है अम्मा, जैसा तुम कहो।
भोला बीस साल का एक लड़का था। उसके घर में उसके अलावा कोई नहीं था। भोला दिल का बहुत ही साफ था और बहुत ज्यादा ईमानदार था। गांव के सब लोग अपना काम भोला से करवाते, लेकिन काम के बदले न कभी एक वक्त का खाना देते और ना ही कोई पैसा देते। उसी गांव में दुर्गी नाम की एक बूढ़ी अम्मा थी जो भोला को अक्सर खाना खिला दिया करती थी। ऐसे ही समय बीतता रहता है। भोला की गांव में कुछ खानदानी जमीन थी, वो भी धोखे से उसके लाला ताऊ ने अपने नाम करवा ली थी। एक दिन भोला अपने खेतों में काम कर रहा था। देख भोला, ये जमीन अब मेरे नाम है, तो तू अब यहाँ खेती करना बंद कर दे।
ताऊ जी, आप ये क्या कह रहे हो? अगर ये जमीन भी मैं आपको दे दूंगा तो मैं क्या खाऊंगा? और वैसे भी मैंने ये जमीन आपको कभी दी ही नहीं।
अच्छा बेटा, आज बहुत जबान चल रही है तेरी, मैं अभी पंचायत बुलाता हूँ।
गांव में पंचायत बुलाई जाती है, दोनों तरफों की बात सुनी जाती है। भोला का लाला ताऊ जमीन के पेपर भी सरपंच को दिखाता है, जिसमें साफ साफ लिखा था कि ये जमीन अब लाला किशन की हुई। देखो भोला, चाहे ये जमीन पहले तुम्हारे नाम थी, लेकिन अब ये जमीन लाला के नाम कर दी गई है और देखो इस पर तो तुम्हारा अंगूठा भी लगा है।
पर ये कैसे हो सकता है सरपंच जी, मुझे सब याद है, मैंने ऐसे किसी पेपर पर कोई अंगूठा नहीं लगाया और इस जमीन पर मैंने इतनी मेहनत करके मटर के बीज बोए हैं, इसके अलावा मेरे पास अब कुछ भी नहीं है।
अच्छा ठीक है, क्योंकि अब तुमने वहां अपने मटर की खेती के लिए बीज बोए हैं तो इस बार की फसल काट लो, उसके बाद तुम्हें ये खेत छोड़ना पड़ेगा। गांव के सब लोगों को पता था कि भोला के साथ लाला ने धोखा किया है, लेकिन अब कोई बोले भी तो क्या। भोला परेशान मन से अपने खेत में जाता है और अपने काम पर लग जाता है। कुछ ही दिनों में मटर की खेती तैयार हो गई थी।
कितने अच्छे से अब सब पौधों पर फूल लगे हैं। बस अब मुझे आवारा जानवरों से अपने खेतों को बचाना चाहिए, नहीं तो एक ही दिन में सब कुछ तबाह कर देंगे।
अब भोला रात को खेत में ही अपना बिस्तर लगाकर सोने लगा था। ऐसे ही एक दिन भोला खेत में सोया था, तभी उसे कुछ आवारा कुत्तों के भौंकने की आवाज सुनाई देती है।
लगता है आवारा जानवर इसी तरफ आ रहे हैं, तभी ये कुत्ते इतना भौंक रहे हैं।
भोला उठता है और वो इधर-उधर देखने लगता है। तभी उसे एक हिरन दिखाई देता है जो उसके खेत में था। उसके पैर से खून निकल रहा था।
अरे हे भगवान, ये क्या, इसके पैर में तो चोट आई है।
भोला अपना कुर्ता फाड़ता है और उसके पैर पर बांध देता है। तुम्हारा बहुत धन्यवाद, तुम नहीं होते तो पता नहीं क्या होता।
अरे अरे ये क्या, तुम बोल सकती हो?
तभी वो हिरन एक सुंदर परी के रूप में बदल जाती है, जिसे देखकर भोला हैरान हो जाता है। मैं यहाँ रास्ता भटक गई थी, तभी इन आवारा कुत्तों ने मुझे देख लिया और मेरे पीछे पड़ गए। इनसे भागते भागते मेरे पैर में चोट आ गई थी। तुम बहुत अच्छे हो, बताओ मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकती हूँ? भोला सारी बात उस परी को बताता है कि कैसे उसके ताऊ ने उसकी जमीन अपने नाम करवा ली। अब ये जमीन सिर्फ मटर की फसल खत्म होने तक ही उसके पास है।
तुम चिंता मत करो, अब ये फ़सल कभी इतनी आसानी से खत्म नहीं होगी। तुम ये फ़सल के सूखने तक अपने खेत खरीद लोगे।
<laughs> तुम्हें नहीं पता परी जी, यहाँ ज़मीन बहुत महँगी है। मैं ज़मीन खरीदने तो क्या, ऐसा सोच भी नहीं सकता।
अच्छा तो तुम चिंता मत करो, अब से सब ठीक हो जाएगा। अभी तुम जाओ और आराम करो, मैं भी अपने परिलोक चलती हूँ। भोला फिर से अपने बिस्तर पर आकर सो जाता है। जब सुबह होती है तो भोला खेत को देखकर हैरान हो जाता है। उसके खेत में बहुत अच्छे मटर तैयार हो गए थे। सभी पौधे मटर से भरे हुए थे।
अरे ये क्या, इतनी जल्दी मटर तैयार भी हो गए हैं। लगता है परी ने अपना जादू दिखा दिया।
भोला अपने खेत से मटर तोड़ता है और उस शाम को वो उन्हें मंडी लेकर जाता है, जिसके बदले उसे अच्छे पैसे मिलते हैं। अब हर रोज भोला अपने खेत से मटर तोड़ता और उसे मंडी बेचने जाता। ऐसे ही दिन बीतते गए। भोला के खेत में इतने मटर लगने लगे कि भोला का उन्हें अकेले तोड़ पाना संभव नहीं था, इसलिए वो मटर तोड़ने के लिए मजदूर लगा लेता है।
हर रोज इतने मटर तोड़ने पर भी मटर खत्म नहीं हो रहे हैं। आखिर उस परी ने इन पे कौन सा जादू कर दिया? अब तो मैंने अच्छे पैसे भी जमा कर लिए हैं।
मटर की फ़सल तोड़ते हुए लगभग एक महीना हो गया था, लेकिन अभी भी उसके खेत में एकदम हरे मटर थे। ऐसे ही पाँच महीने बीत गए। अब तक भोला के पास काफ़ी अच्छे पैसे जमा हो गए थे। अब भोला उन पैसों से गाँव में ज़मीन ले लेता है और उस पर अपने लिए अच्छा सा घर बनाता है और बाकी की ज़मीन पर वो और मटर के बीज बो देता है। इस बात का पता जब लाला ताऊ को लगता है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। अरे, ये भोला कब से मेरी ज़मीन पर मटर लगाकर बैठा है? इसके मटर तो सूखने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। इन्हीं मटर को बेचकर इसने नई ज़मीन खरीद ली है और अपना घर भी बना लिया है। रात को जब अपने घरों में सब सोए हुए थे तो लाला ताऊ अपने औज़ार लेकर भोला के खेत में जाता है। आज इसकी सारी फ़सल को बर्बाद कर दूँगा हाँ। जैसे ही वो मटर काटने लगता है, तभी वहाँ एक बड़ा सा शेर आ जाता है और लाला ताऊ पर हमला कर देता है और उसे वहाँ से उठाकर जंगल ले जाता है। अगले दिन पूरे गाँव में खबर फैल गई कि लाला ताऊ का शरीर जंगल में मिला। किसी जंगली जानवर ने उसे बुरी तरह से नोचकर मार दिया था।
तो देखा आपने, लालची और बेईमान लोगों के साथ अंत में बुरा ही होता है और मन के सच्चे और ईमानदार लोगों का भगवान भी साथ देता है। प्रतापगढ़ नामक गांव में सुभाष और भोला नाम के दो भाई रहते थे। भोला का भाई सुभाष बहुत ही शातिर दिमाग का था। सुभाष की पत्नी कमला भी हर समय इसी ताक में रहती थी कि कब भोला को घर से निकाल दिया जाए। दूसरी तरफ भोला अपने नाम की तरह बिल्कुल भोला था और ईमानदार होने के साथ साथ सच्चे मन का भी था। पूरे गांव वाले जो भी उसे काम बोलते वो खुश होकर सबकी मदद किया करता था। अजी जल्दी कुछ कीजिए, आखिर इस भोला को कब तक हम पालते रहेंगे? कुछ काम तो ये करता नहीं है हमारा, पूरे दिन लोगों की बगारे करता रहता है। कभी इस चाचा का काम तो कभी उस चाचा का काम, भला हम कब तक इसको मुफ्त में खिलाएंगे? मन तो मेरा भी यही करता है कि इसे जमीन से बेदखल करके यहाँ से भगा दूं। अरे तो कब तक यही सोचते रहोगे? मैं तो कहती हूँ ना, तुम बंजर जमीन इसे दे दो, बाकी की जमीन अपने नाम कर लो, इससे हमारा काम भी हो जाएगा और गांव वालों के ताने भी नहीं सुनने पड़ेंगे कि भोला को हमने कुछ भी नहीं दिया। अरे वाह, क्या दिमाग चलता है तुम्हारा भाग्यवान। <laughs> उसके बाद सुभाष सारी उपजाऊ जमीन अपने नाम करवा लेता है और बंजर खेत भोला के नाम करवा देता है। देख भोला, मैंने जंगल के साथ वो जो खाली जमीन पड़ी थी वो सारी तेरे नाम कर दी है। अब तुम अपना खुद देख लेना, मैं कब तक तेरा सारा खर्चा उठाता रहूंगा। भोला कुछ बोले बिना अपना सामान लेकर उस जमीन से चला जाता है। पास ही के एक जंगल में वो लकड़ियों से अपना एक छोटा सा घर बनाता है। भोला अपनी बंजर जमीन पर खूब मेहनत करता है।
ये जमीन तो बिल्कुल सूख गई है, इस पर तो हल चलाना भी आसान नहीं होगा, मुझे खुद ही कुछ करना होगा।
और भोला दिन रात अपनी उस बंजर भूमि पर बहुत मेहनत किया करता था। लगभग एक महीना लगातार खेत में मेहनत करने के बाद भोला वहां मटर के बीज बोता है। ये सुभाष ने भोला बेचारे के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं किया। सारी उपजाऊ जमीन खुद के नाम कर ली और बंजर जमीन उस भोला को देकर उसे घर से निकाल दिया। आखिर उस बंजर जमीन पर क्या होगा?
लेकिन भोला को ये सब कौन समझाए, वो तो पागलों की तरह इस बंजर जमीन की जुताई में लगा रहता है। और सुना है उसने वहां मटर के बीज भी बोए हैं।
कितना भी मेहनत कर ले, लेकिन वहां कुछ नहीं होने वाला।
ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं, लेकिन भोला के खेत में अभी भी मटर के बीज अंकुरित नहीं हुए थे। एक रात सब अपने अपने घरों में सोए हुए थे, तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है और बहुत तेज बारिश होती है। अगली सुबह भोला उठता है और अपने खेतों में देखता है। खेत में मटर के छोटे छोटे पौधे दिखाई दे रहे थे। भोला खेत में जाकर बहुत खुश होता है।
अरे वाह, बारिश होने से खेतों में मटर के पौधे निकल आए हैं। भगवान, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। अब तो मुझे भी लगा था कि शायद यहाँ कुछ नहीं होगा, लेकिन एक बारिश से सब कुछ अच्छा हो गया है।
कुछ ही दिनों में भोला का पूरा खेत हरे हरे मटर से भर जाता है और सब पौधों में बहुत मटर आ रहे थे।
बस कुछ दिन और, फिर ये मटर पूरी तरह मंडी में बेचने के लायक हो जाएंगी। फिर मैं अपनी सब मटर मंडी में जाकर बेचूंगा।
तभी खेत में घूमते घूमते भोला कुछ देखता है।
अरे, ये हंस का बच्चा यहाँ कहाँ से आ गया और ये ऐसे गोल गोल क्यों घूम रहा है?
भोला देखता है कि हंस का बच्चा अपनी चोंच को खोलने की कोशिश कर रहा था, जिसमें मटर की बेल लिपटी थी।
ओह अच्छा, तो ये इसलिए परेशान हो रहा है।
भोला आराम से जाता है और उस हंस के बच्चे को पकड़ लेता है और उसकी चोंच से वो मटर की बेल को हटा देता है और बच्चा भोला से डरता हुआ जंगल की ओर भाग जाता है। उसके बाद भोला भी अपने घर के अंदर चला जाता है। दोपहर के समय जब भोला खेत में काम कर रहा था तो वही बच्चा मटर के खेत में एक दूसरी तरफ मटर लेकर जा रहा था। भोला भी उस बच्चे के पीछे पीछे जंगल की ओर जाता है और देखता है वहां उस हंस के बच्चे की माँ थी, जिसके पंख पर चोट लगी थी और वो जमीन पर पड़ी थी। भोला अपने घर जाता है और हल्दी का लेप लेकर आता है। भोला उस लेप को हंस के पंख पर लगा देता है और कुछ ही दिनों में वो हंस बिल्कुल ठीक हो जाता है। इधर भोला की मटर की फसल भी तैयार हो गई थी। अब भोला हर रोज मटर तोड़ता और उन्हें मंडी में बेचकर आता, जिससे उसे बहुत अच्छे पैसे मिलते थे। एक दिन,
अरे, ये हंस का बच्चा और उसकी माँ पता नहीं कहाँ चले गए हैं। कितने दिनों से मैंने उन्हें नहीं देखा।
इधर भोला पूरा दिन अपने मटर के खेत में व्यस्त रहता, दिन भर मटर तोड़ता, फिर शाम को उन्हें मंडी में बेचने जाता।
कितने दिन हो गए हैं, मेरे मटर की फसल तो खत्म ही नहीं हो रही। मटर की फसल तो सिर्फ एक दो महीने तक चलती है और देखो मुझे पूरे तीन महीने हो गए हैं मटर मंडी में ले जाते ले जाते, लेकिन अभी भी खेत मेरा पूरे मटरों से भरा पड़ा है। अब तो मैंने कितने पैसे भी जमा कर लिए हैं, क्यों ना अपने लिए एक पक्का घर बनवा लूं।
अब भोला अपने लकड़ी के घर को पक्का बनवा लेता है। अरे भोला न जाने कौन से मटर की खेती कर रहा है जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। अब तो उसने अपना पक्का घर भी बना लिया है। ये बात सुभाष सुन लेता है। उसे भोला की तरक्की बिल्कुल रास नहीं आती। अच्छा, तो ये भोला अब मुझसे भी बड़ा बनेगा। इसे तो मैं बताता हूँ कैसे ये मटर मंडी में बेचता है। रात को सब अपने अपने घरों में सोए हुए थे। सुभाष भोला के खेत में जाता है और जैसे ही मटर के पौधों को काटने लगता है तभी वहां हंस आ जाता है और सुभाष के ऊपर हमला कर देता है।
अरे हे भगवान, कोई मुझे इस हंस से बचाओ। अरे अरे ये कहाँ से आ गया?
हंस सुभाष को बुरी तरह से घायल कर देता है। अगली सुबह जब भोला अपने खेत में जाता है तो उसका भाई सुभाष खेत में पड़ा था।
भैया, क्या हुआ आपको और आप यहाँ इस हालत में?
अरे मुझे माफ कर दे मेरे भाई, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। मैं तुम्हारी फसल को काटने आया था, लेकिन पता नहीं अचानक एक हंस कहाँ से आ गया और उसने मेरे ऊपर हमला कर दिया और मेरी ये हालत कर दी। भोला अपने भाई को उसके घर छोड़कर आता है और उसे कुछ पैसे देता है। अब भोला जंगल में उस हंस को देखने जाता है तो वहां कोई नहीं था।
वो हंस और उसके बच्चे को गए हुए तो कितना वक्त हो गया है यहाँ से, फिर रात को भैया पर हमला किसने किया?
भोला को कुछ समझ नहीं आता। उसी रात भोला अपने घर में सोया हुआ था।
भोला, तुमने मेरी और मेरे बच्चे की मदद की थी, इसलिए मैंने तुम्हें वो जादुई मटर दिए थे जो कि पूरे एक साल तक तुम्हें मटर देंगे। इसके बाद तुम इन्हें इन्हीं बीजों से दोबारा अपने खेतों में बो सकते हो। जब भी तुम्हें हमारी जरूरत होगी हम तुम्हारी मदद के लिए पहुंच जाएंगे।
जब भोला सुबह उठता है तो उसे सब समझ आ गया था।
ये बेजुबान जानवर मुझे इतना कुछ देकर जाएंगे, मैंने कभी नहीं सोचा था। भगवान सही कहते हैं, अगर हम किसी की मदद करते हैं तो उसका फल हमें पता नहीं किस रूप में मिलेगा, इसलिए हमें हमेशा अपना कर्म करते रहना चाहिए।
अब भोला गांव में सबसे अमीर आदमी बन जाता है और वो पूरे गांव को अपने खेत में लगे जादुई मटर के बीज देता है।
ये लो, सब ये मटर के बीज लो। ये बीज जादुई मटर के बीज से कम नहीं है। पूरे एक साल तक इसके मटर उतरते रहेंगे।
लोग भी भोला से बीज लेते हैं और उन्हें अपने खेतों में बोते हैं। भोला मन का बहुत अच्छा इंसान था। लोग खुशी खुशी भोला के पास मदद मांगने आते क्योंकि भोला सबकी मदद किया करता था।